SamajwadiParty के प्रवक्ता हैं। चार महीने से ज्यादा का वक्त, चार महीने क्या इनफैक्ट छह महीने से अधिक का वक्त बीत गया जब आपके ये सो कॉल्ड बागी विधायक आपको छोड़कर गए, चाहे बागी कह लीजिए या धोखा देने वाला कह लीजिए, जो भी आप अपनी सहूलियत में कहना चाहें, एक एप्लीकेशन भी आपने सदन में नहीं लगाई कि इन्होंने धोखा दिया या आपको छोड़कर गए या इनके खिलाफ दल बदल विरोधी कानून लगता है।
जी,
आप इनको क्यों बचा रहे हैं?
थोड़ा समय दीजिएगा, बहुत गंभीर विषय पे हम लोग आज बात कर रहे हैं। <clears throat> मैं फौज से हूं और फौज में ये सबसे गंभीर विषय है। इसको हम लोग आमतौर की भाषा में मॉरल करेज बोलते हैं। किसी अधिकारी के, जेसीओ के और जवान के साथ जीवन में, सर्विस में कई बार ऐसा मौका आता है जब उसकी मॉरल करेज टेस्ट होती है।
मॉरल करेज मतलब इसको हिंदी में बताएं।
आ, मैं इसको हिंदी में बहुत अच्छा शब्द नहीं निकाल पा रहा हूं।
नहीं बोलिए ना चाहिए, दर्शक समझ नहीं पा रहा।
<clears throat>
हिंदी में इसको क्या कहते हैं?
मैं इसको कैसे कहूँगा, नैतिकता, नैतिकता कह सकते हैं, काफ़ी हद तक नैतिकता कह सकते हैं।
हाँ? कौन सी नैतिकता है?
लेकिन हम फौज में मॉरल करेज इसलिए बोलते हैं कि छाती में दम चाहिए इसके लिए, बहुत ज़्यादा, बहुत दम चाहिए।
क्या गद्दारी है ये?
मैं बताता हूं क्या दम चाहिए।
ये गद्दारी।
भारतीय जनता पार्टी की पहले आपने एक प्रवक्ता साथी की बाइट दिखाई, फिर अभी वर्तमान में जो साथी अभी बैठे हैं पटल पे, उन्होंने सबसे पहले ये बोला कि ये SamajwadiParty का आंतरिक मसला है।
हम्म।
सबसे पहले जिसका साथ दिया और जरूरत पड़ने पे माहौल बिगड़ते सबसे पहले उसका हाथ झटक दिया, इसको बोलते हैं लैक ऑफ मॉरल करेज। आप गलत हैं या सही हैं, अगर आपने हाथ पकड़ा है अपने साथी का तो हर, हर विषमता में हाथ पकड़ के खड़े होने की कला और दम होनी चाहिए।
अभी ये नहीं डिसाइड हो पा रहा कि आप उनके साइड से हो कि इधर से हो।
मैं अभी क्लियर कर देता हूं। दूसरी बात, इन्होंने बोला कि पूरा देश जानता है कि भारतीय जनता पार्टी में टिकट मिलने का तरीका क्या है। ये बिल्कुल बात सही है। जिसके ऊपर भी ईडीआई सीबीआई की जांच लगती है वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाता है और फिर वो एटसेट्रा वाले रास्ते से टिकट लेता है। इसी वजह से इन्होंने ये भी नहीं बोला है कि इनको टिकट देंगे या नहीं देंगे।
इन सात ने आपको धोखा दिया, ये मॉरल करेज नहीं था, यह गद्दारी हुई आपसे।
जी आ, पार्टी को धोखा बाद में दिया ब्रजेश जी, बहुत गंभीर। सबसे पहले तो समाजवाद को धोखा दिया और उससे पहले आम जन जिन्होंने उनका एक एक वोट जो उनकी विधानसभा में पड़ा है उस जनता को धोखा दिया है, उसको छला है, उस निशान को छला है जो निशान 40 साल से समाजवाद के प्रस्तावना पे काम कर रहा है, जिसको उन्होंने अभिभूत किया है, अपने आप में आत्मसात किया है।
तो ये धोखा है या गद्दारी है?
मुझे लगता है कि जीवन में इससे गलत काम कोई नहीं कर सकता, सार्वजनिक जीवन में इससे बड़ा पाप कोई नहीं कर सकता है।
क्या कहते हैं इसको? इसको क्या कहते हैं? कौन सा वाला?
It is absolute lack of moral courage. हमारे यहां तो बोलते हैं जिस फौजी में मॉरल करेज नहीं है वो खत्म है, वो फौजी नहीं है।
अच्छा, आज मैंने आपके आने से पहले विधानसभा से सूची निकलवाई, ये वर्तमान स्थिति जानने के लिए कि ये सातों महानुभाव कहाँ पे हैं।
जी जी
ये आपके खाते में लिखे हुए हैं, आपने कोई कार्रवाई नहीं की।
जी बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं।
आपका कौन सा मॉरल करेज है?
हमारा मॉरल करेज इनकी विधानसभाओं से एक एक आदमी जिसने इनको वोट दिया है वो हमसे हिसाब मांग रहा है कि क्या करें इसका।
आपने क्या किया?
अब करेंगे, अब करेंगे।
क्या करोगे?
जो जनता की आवाज होगी देश में उसको कोई नहीं नकार सकता है।
जनता ने तो कह दिया, आप तो एप्लीकेशन लगाने का हौसला नहीं जुटा पाए, आप में करेज नहीं है।
आप चाहें, आप चाहें ऊंचा हार से चलें, चाहे आप कौशाम्बी जाएं और चाहे आप गोसाईगंज जाएं, आप कहीं भी जाएं।
मैं इसको क्यों ना कहूं कि आप में मॉरल करेज नहीं है कि आप इनके खिलाफ पिटीशन दाखिल कर पाए।
बहुत मार्मिक सवाल रखा है आपने ब्रजेश जी, बहुत मार्मिक सवाल है।
मॉरल करेज नहीं है,
आप अगर समाज, मैं आपको, आप समाजवादियों का इतिहास देख लीजिए, हमारे जीवन में संघर्ष ही प्रथम है और सर्वप्रथम है।
इसमें क्या मार्मिक है, आप बेवजह माहौल बना रहे हो।
हमारी सबसे बड़ा एसेट, हमारा सबसे बड़ा हथियार ही संघर्ष।
उस दिन ये सवाल मैं वापस ले लूंगा जिस दिन आप पिटीशन डाल देंगे।
थोड़ा तीस इस, ये आपने बहुत मार्मिक सवाल पूछा है, कम से कम हमारे लिए। हम दमगिपा, हम दमकिपा और लोक दल से होते हुए समाजवादी जनता पार्टी, SamajwadiParty और जो हमारा 40 साल का इतिहास है, हमने अपने वैल्यूज के साथ कंप्रोमाइज नहीं किया।
सर,
आज भी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बोलते हैं,
क्या आप ये कहने की स्थिति में हैं कि आप शीघ्र ही पिटीशन स्पीकर के यहाँ दाखिल करेंगे इनकी बर्खास्तगी को लेकर?
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने बिल्कुल हर पटल पे क्लियर बोला है, जिसने पार्टी छोड़ी सबसे पहले समाजवाद का हाथ छोड़ दिया, और जिसने समाजवाद का हाथ छोड़ दिया SamajwadiParty के दरवाजे उसके लिए बंद है।
ना ना ना, आप गोल गोल मत घुमाओ। मैं दस बार पूछ चुका हूं, ग्यारहवीं पूछ रहा हूं, पिटीशन हाँ या ना?
मैं, मैं, मैं आपके सवाल का भी जवाब दे देता हूं। सदस्यता आ, जिसने वोट दिया, नहीं नहीं, मैं सीधी बात कह रहा हूं, मैं आपको सीधी, मैं तो अपने बैकग्राउंड, मैं तो अपने संघर्ष की बात कर रहा था, मैं सीधा जवाब देता हूं।
ये घुमाओ मत मुझे। आप खुद कंधे पे बिठाए हो और दोष दे रहे हो BJP पे, आप खुद कंधे पे बिठाए हो।
जिसने जनता को छला, जिसने समाजवाद को छला, जिसने हमारे झंडे को छला, जिसने हमारे झंडे के गान को छला, जिसने हमारे मर्म को छला, वो, वो अपनी सदस्यता खोएगा।
फिर कहानी, फिर कहानी। पिटीशन आएगी?
हमारे अधिकार तंत्र में है, SamajwadiParty के अधिकार में जी बिल्कुल आएगी, बिल्कुल।
पिटीशन लाओगे? बारहवीं बार पूछ रहा हूं, पिटीशन लाओगे?